1831 में आज एकी दिन मैसूर पर विटीशों ने कब सा किया था 1880 में आज एकी दिन पहले मराथी संगीत नाटक संगीत शाकुंतल का पूरे में मंचन किया गया 1918 में आज एकी दिन बुलगारिया की राजा बोरिस तृत्या ने सिहासन को स्विकार किया था 1923 में आज एकी दिन भारत की पहली महिला संगा तक और पहली महिला फिजीशन कादमी ने गांगुली का निधन हुआ 1932 में आज एकी दिन एराग युनाइटेट किंग्डम से स्वतंत्र हुआ था 1952 में आज एकी दिन विश्व की तीसरे पर्माणू शक्ती बनने के लिए युनाइटेट किंग्डम ने पर्माणू हतियार का सफलता पूर्वक परिक्षन किया 1977 में आज एकी दिन पूर्व प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी को ब्रश्चाचार के आरूप में गिरफ्तार किया गया 1978 में आज एकी दिन कलकत्ता में पहले और दुनिया के दूसरे टेस्ट यूब बेबी का जन्म हुआ 1984 में आज एकी दिन भारत की सबसे लंबी दूरी के ट्रेन हिमसादर एक्सप्रेस कन्या कुमारी से जम्मू तवी के लिए रवाना की गई 1992 में आज एकी दिन गीत सेथी ने विश्व पेशेवर बिलेई से चैंपियनशिप जीती 1996 में आज एकी दिन पाकिस्तान के 16 वर्षिय बल्लेबास शाहित अफ्रीदी ने एक दिवसिय अंतराश्ट्रे मैच में 37 केंदो में श्चतक बनाकर फिश्वकीरती मांद अचा 2008 में आज एकी दिन टाटा मोटर्स के चेर्मेन रतन टाटा ने सिंगुर से नैनोकार परियुचना सैंतर ले जाने की होशना की सल 2008 में आज एकी दिन अमारीके वित्य प्रणाली के लिए 2008 के आपात कालीन आर्थिक स्थिति करण अधिनियम पर राश्टपती जॉर्ज डवल्य बुश ने हस्ताक्षर किये थे